हाई गाईस वेलकम बैक तो में चैनल कैसे हूँ अपसम आज मैं आप लोगों के साथ एक स्किन केर प्रोड़क्ट का रिव्यू करूँगी और वो प्रोड़क्ट है यह यह है गुड़ वाइप्स का रोज हिप रेडियंट ग्लो फेस सीरम हाइली रिक्वेस्टेड यह फेस सीरम है काफी अच्छा होता है आपकी स्किन के लिए आपके स्किन की स्किन की बूस्ट करता है आपके यह एंटी इजिंग माना जाता है रंग रूप को साफ करता पिग्मेंटेशन को हटाता है तो ड़्यूनी मेरा मान था मैं इसको ट्रॉई करूं अड़ अपने तो फटा फट से अब आप इसका review देख लो and demo देख लो and yeah one more thing मेरे चानल के उपर giveaway चल रहा है giveaway 4 नहीं देखे आप लोगों ने वीडियो एक मैंने giveaway rules के उपर अपनी वीडियो अपलोड की है नहीं देखे आप लोगों ने वीडियो लिंक प्रवाइट कर दूगी जाके जरू अगर आप लोगों को मेरे मेक अप में से कुछ भी पसंद आरा लाइक लिप्स्टिक नेल पॉलिश और कुछ भी तो सब के परच्छे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन पॉक्स में मिल जाएंगे चेक आउट कर लेना अगर मेरे कपड़े अच्छे लग रहे है तो यह आता है देख सकते हो आप रोज हिप मतलब जो गुलाब की जो फूल होते है उसके पीछे वला जो हिस्सा होता न यह उस चीज का सेरा में आप देखे सकते हो फोटो में और प्राइस इसका दिया है टू हंड़ड और फिफ्टीन रुपीज बद यह डफिनेटल आपको डिस इस बाकी की जो रोज हिप ओल लिखा हुआ है ठीक है यह सारी चीज़े ही यह सीरम की कंसिस्टेंसी में है एबात सेरा इसका टेक्श्चर मुझे बहुत जयादा इसका पसंद है टेक्श्र आपने ऐपना फैस बश करना है दो तीन ज्रॉप इस फेस सीरम के आपने अपने करने हैं मसाज करना आप में फिंगल टिप्स के साथ एंड तब तक मसाज करना चबता कि आपके स्किन के अंदर अब्जॉब ना हो जाए ठीक है जैसे बाकी सीरम के साथ करते हैं यह आप देख सथे जैसे रोस हिप सॉरी जैसे गुडवाइब्स के बाकी सारे प्रोडक्ट्स की पैकेजिंग वगेरा होते हैं बल्कुल सेम ऐसी पैकेजिंग है ब्लुईश पॉपलिश कलर की कांस्की बॉटल है एंड ओके बाई दवी इसके साथ यह दो यह मिला था यह इसके उपर यह बंद किया हो था कैप के साथ और यह इसका as a dropper था तो dropper के साथ यह सीरम बहुत धीर मुझ्छा आता है तो मैंने यह जो इसके साह दिया हुथा तो मैंने इसको यूज कर लिया यह इसको क्या बोलते हैं, I have no idea, यह था बस इसके जाथ, इसको मैं काफी टाइम से यूज़ कर रहे हूं, and मुझे बहुत पसंद आ रहा है, but then मुझे इसके कंसिस्टेंसी बहुत पसंद आई, देख सकते हैं, it's not oil, it's not kind of a patla सा serum टाइप भी नहीं है, I don't know, in between सा texture है, but, जिन के पास होगा, उनको idea होगा कि मैं किस तरह के texture की बात कर रहे हूं, so soft, so smooth, हाँ, इसमें से rose की थोड़ी से fragrance आती है, जो अच्छी चीज है, and blend करोगे न, तो oil की तरह नहीं रहेगा, dear, ना यह serum की तरह बिल्कुल ही गायब हो जगा, it will bring a natural glow, देख सकते हैं, किन ना naturally glow करने लगी, चिप-चिप नहीं है, तेल नहीं है, definitely मैं बोलूँगे, आप लोग इसको एक बार मतलब, एक बार तो भीया, ज़रूर ट्राइ करना चाहिए, मुझे ये प्रोड़क्ट इतना पसंद आया, कि मैंने इसको अपने गीववे में रख दिया, आपको अगर गीववे की आपको मेंशन कर दिया, शेक कर लो बोटल को थोड़ा सा पहले, और उसके बाद मैं वन वन ड्रॉप लगाऊंगे, अपने इनो, सब तरह फेस के हर एक पार्ट पे लगाऊंगी, चीक्स पे हो गया, या फिर चिन पे हो गया, नोस पे हो गया, वन वन ड्रॉप लगाऊंग अपने इस ग्लो सीरम का रिवीव देख लेख लेए और देमो भी देख लेए, बड्रॉप लगाऊंगी, प्लो प्लोप लगाऊंगी, प्लोप लगाऊंगी, अगर इज ग्रूप के अगर मैं बात करों तो अगर आप 17-18, 19-20 साल के भी तो भी आप इसको अपलाई कर सकते हो, क्योंकि अब देख सकते हो, स्किन कितनी जादी प्लंपी-प्लंपी सी लगे इसको अपलाई करके, डेफिनेटली एक बर यार आप इसको ट्रॉइ करो, एक बर आपके पास ये मतलब ट्रॉइ करना बनता है ये प्रॉडक्ट, पसंद आता है तो आप इसको दुबारा ख आप इसको ट्रॉइ कर सकते हो, और कितना ये हाइप्ट प्रॉडक्ट ही आप भी जानते हो और मैं भी जानती हूँ, ठीक है, तो जरूर आप इसको जाके ट्रॉइ करो, और परचेस लिंक्स वगेरा मैं आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रवाइड कर दूंगी, आपके अपकी फूचर में नोटिफिकेशन बगारा मिलती रहें, जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूं और मैं रूज वीडियो अप्लोड करती हूँ, यप, बाइ!